Student welcome back on my YouTube channel GANIT MASTER. Students CBSE board की तरफ से जो आप लोगों का टर्म वन का एग्जाम होने वाला था क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ वालों का, उनका जो admit card है वो बोर्ड द्वारा जो है 9 November को admit card जारी कर दिया जाएगा। जैसा कि यहाँ पर एक पेपर की कटिंग है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, लिखा हुआ है सीबीएसई पहले टर्म की जो परीक्षा होगी उसमें 60 सवाल पूछे जाएँगे और दसवीं बारहवीं की परीक्षा के बाद स्कूल ओएमआर जो सीट है वो बोर्ड को भेजेंगे। इम्तिहान की जो अवधि होगी वह 90 मिनट होगी। आगे हम बात करते हैं पेपर की कटिंग में, जैसा कि आप पढ़ सकते हैं, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई ने दसवीं बारहवीं की नवंबर दिसंबर में शुरू होने वाली टर्म वन की परीक्षाओं की तैयारी शुरू कर दी है। पहले टर्म वन की परीक्षा में 60 सवाल ओएमआर सीट पर पूछे जाएँगे। परीक्षा संपन्न होने के बाद में स्कूल ओएमआर सीट बोर्ड को भेजेंगे, जिसके बाद बोर्ड की रिजल्ट बोर्ड ही रिजल्ट तैयार करेगा। बोर्ड इस बार मूल्यांकन करने के लिए CBSE intelligent character recognition ICR और ऑप्टिकल मार्क रिकग्निशन ओएमआर तकनीकों के संयोजन का प्रयोग करने जा रहा है। सीबीएसई की दसवीं के दसवीं के मुख्य विषयों की परीक्षा की शुरुआत 30 November से और बारहवीं के मुख्य विषयों की जो परीक्षा है 1 दिसंबर से शुरू होनी है। परीक्षा की समयावधि 90 मिनट यानी कि 90 मिनट की होगी। आगे इसमें लिखा हुआ है कि छात्रों से ओएमआर सीट पर बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाने हैं। 90 मिनट की परीक्षा में ओएमआर सीट पर 60 क्वेश्चन पूछे जाएँगे। इस ओएमआर उत्तर पुस्तिका जो ये होगी, ओएमआर उत्तर पुस्तिका छात्रों को गलत उत्तर सुधारने के लिए उप सुविधा भी दी जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हैं कि एक आपको एक्स्ट्रा बॉक्स दिया जाएगा जिसमें आप उत्तरों को अपने सही विकल्प को चुन सकते हैं। यदि छात्र उत्तर के लिए किसी गलत विकल्प का चयन कर लेंगे तो वह ओएमआर सीट में उपलब्ध अतिरिक्त स्थान में सही विकल्प को लिख सकेंगे। इस बार बोर्ड तैयारी कर रहा है, जिस दिन परीक्षा होगी उसी दिन से मूल्यांकन भी शुरू हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि बोर्ड 9 November को admit card जारी करेगा। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई दसवीं और बारहवीं की टर्म वन एग्जाम जरूरी दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। नवंबर दिसंबर में होने वाली परीक्षा के लिए बोर्ड की ओर से रोल नंबर 9 November तक अपलोड कर दिए जाएँगे। सर्दी का मौसम होने के कारण यह परीक्षाएँ सुबह साढ़े दस बजाय साढ़े ग्यारह बजे से शुरू होंगी। परीक्षा से पहले प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए 20 मिनट का समय दिया जाएगा। और दसवीं की परीक्षाएँ 17 November और बारहवीं की परीक्षाएँ 16 November से शुरू होंगी। बोर्ड ने स्कूलों को प्रैक्टिकल और आंतरिक मूल्यांकन प्रोजेक्ट वर्क 23 दिसंबर तक पूरा करने के लिए कहा है। यदि स्कूल इनके अंक इस तिथि तक अपलोड नहीं करेंगे तो इनका रिजल्ट बिना प्रैक्टिकल और प्रोजेक्ट के अंकों के लिए के साथ जारी कर दिया जाएगा। वहीं स्कूलों को पचास हजार रुपये जुर्माना भी लगाया जा सकता है या इनकी संबद्धता जो है उसको वापस ली जा सकती है। बोर्ड ने स्पष्ट किया है कि टर्म वन के एग्ज़ाम के लिए बाहरी एग्जामिनर नियुक्त नहीं किए जाएँगे। स्कूलों को प्रैक्टिकल का मूल्यांकन संबंधित टीचर के द्वारा पूरा करना होगा। सभी स्कूलों को ओएमआर सीट ऑनलाइन बोर्ड द्वारा उपलब्ध कराई जाएगी। बोर्ड की ओर से मूल्यांकन के संबंध में अलग से जानकारी की जाएगी, जारी की जाएगी। परीक्षा के दौरान रफ वर्क के लिए अलग से सीट परीक्षा सेंटर पर छात्रों को उपलब्ध करा दी जाएगी। सीबीएसई ने परीक्षा तिथियों को माइनर व मुख्य विषयों के आधार पर बांटा है। सीबीएसई के बारहवीं के करीब 114 विषय ऑफ़र करता है, जबकि दसवीं में 75 विषय जो है ऑफ़र करता है। तो ये रही आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट खबरें। इसमें पहली इंपॉर्टेंट खबर ये आ रही है कि आपका जो admit card होगा वो आपका 9 November को जारी होने जा रहा है और जहाँ से आपको रोल नंबर मिल जाएगा। आप लोग तैयारी करते रहिए, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर जो बहुविकल्पीय प्रश्न है उनके जो गणित विषय है वहाँ पर अच्छे से तैयारी कराई जाएगी। फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।